अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप सभी का मैक्स डिवाइन एजुकेशनल हब में दिल से इस्तकबाल करती हूँ। उम्मीद है कि आप सब बखैर होंगे। मेरा नाम ROOMA है। आज मैं आपको THEOLOGY यानी दीनियात पढ़ाऊँगी। दीनियात का सबसे पहला सबक नंबर एक अल्लाह ताला है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि पूरी दुनिया का मालिक अल्लाह ताला है। उसी ने हम सबको पैदा किया, वो ही दोनों जहां का मालिक है। तो आइए हम इस सबक के ज़रिए अल्लाह ताला के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसका मतलब होता है कि शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अल्लाह ताला, आज हम अल्लाह ताला के बारे में पढ़ रहे हैं। जिसने सारे आलम को पैदा किया है उस ज़ात पाक का नाम अल्लाह ताला है। यानी जिसने हमें पैदा किया उसका नाम क्या है? अल्लाह ताला। अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। वो किसी का मोहताज नहीं, सारा आलम उसी का मोहताज है। वो सबसे निराला है, वो सब कुछ देखता है और सब कुछ सुनता है, वो बड़ी कुदरत वाला है। बच्चों, वो किसी का मोहताज नहीं होता, बल्कि पूरा आलम उसी का मोहताज है। वो सबसे निराला है, वो सबसे ज़्यादा निराला है, वो सब कुछ देखता है। दुनिया में जो कुछ होता है, हो रहा है, वो सब कुछ देखता भी है और सुनता है। वो बड़ी कुदरत वाला है। अल्लाह ताला ही सबकी ज़िंदगी और मौत का मालिक है, जिसको जब तक चाहे ज़िंदा रखे और जब चाहे मार दे। यानी ज़िंदगी और मौत का मालिक कौन है? सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला। वो जिसको चाहे इज़्ज़त देता है और जिसको चाहे ज़िल्लत देता है। अल्लाह ताला जो चाहता है वो करता है। उसकी तमाम खूबियाँ हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगी। अल्लाह ताला किसी पर जुल्म नहीं करता। बच्चों, अल्लाह ताला किसी पर भी जुल्म नहीं करता है। वो बहुत इंसाफ वाला है, वो हम सबका इंसाफ करने वाला है। वो अपने बंदों की दुआ कबूल करने वाला है। जो हम दुआएं मांगते हैं वो कौन कबूल करता है? सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला। वो रहीम है, वो करीम है, वो रहम करने वाला है और करम करने वाला भी है। दुनिया में जो कुछ होता है अल्लाह ताला के हुक्म से होता है, उसका कोई हाकिम नहीं, उसकी मर्ज़ी के बग़ैर ज़र्रा भी नहीं हिल सकता। बच्चों, दुनिया में जो भी कुछ होता है या हो रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म से ही होता है, क्योंकि उसकी मर्ज़ी के बग़ैर एक ज़र्रा भी नहीं हिल सकता।
अल्लाह ताला जो कुछ भी अपने बंदों के लिए करता है वो उसकी मेहरबानी है। उसके किसी काम में ऐब निकालना, बुरा मानना, नाराज़ होना बहुत बुरी बात है। यानी हम उसके किसी काम में ऐब निकाल देते हैं या उससे बुरा मा उसको बुरा मानने लगते हैं, नाराज़ हो जाते हैं अल्लाह ताला से। ये सब बच्चों, ये सारी बातें बहुत ज़्यादा बुरी हैं। इसलिए हम सबको सिर्फ इसी बात पर यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह ताला जो भी करता है वो बेहतर होता है। बच्चों, हमें सिर्फ़ और सिर्फ इसी बात पर यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह ताला जो भी करता है वो बेहतर होता है। अल्लाह ताला में तमाम खूबियाँ हैं जिसकी वजह से सब अल्लाह ताला को बहुत से नामों से पुकारते हैं। ये सब नाम उसके सिफ़ाती नाम हैं। जैसे वो सबको रिज़्क़ देता है इसलिए उसको राज़िक कहते हैं, वो सब पर रहम करता है इसलिए उसको रहीम कहते हैं, वो सब पर करम करता है इसलिए सब उसको करीम कहते हैं। इस तरह अल्लाह ताला को निन्यानवे नामों से पुकारा जाता है। कितने नामों से पुकारा जाता है बच्चों? निन्यानवे नामों से। प्यारे बच्चों, हम सबको चाहिए कि अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चलें, उसको रहीम करीम माने। बच्चों, हम सबको हमेशा अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर ही चलना चाहिए, उसको रहीम और करीम माने, उसकी इबादत करें, उससे हमेशा डरते रहें। यानी हमेशा हमें अल्लाह ताला से डरते रहना चाहिए और अल्लाह ताला की इबादत करते रहना चाहिए। उसके किसी काम में ऐब ना निकालें। अल्लाह ताला के किसी भी काम में हमें ऐब नहीं निकालने चाहिए और गुस्सा ना करें और गुस्सा भी नहीं करना चाहिए। अगर हमसे अल्लाह ताला की शान में कोई गुस्ताखी हो जाए तो फ़ौरन तौबा करें। अगर हमें अल्लाह ताला की शान में कुछ हमसे गलती हो जाए या गुस्ताखी हो जाए तो सबसे पहले हमें तौबा कर लेनी चाहिए और अच्छे काम करके अल्लाह ताला को हमेशा खुश रखें और हमें हमेशा नेक काम करके अल्लाह ताला को खुश रखने की कोशिश करते रहना चाहिए। ए अल्लाह, हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। बच्चों, इस तरह हमने पूरे सबक में सिर्फ़ अल्लाह ताला के बारे में पढ़ा, अल्लाह ताला की शान के बारे में जाना और समझा। अल्लाह ताला की शान में जो भी कहें कम ही कम है, क्योंकि उसकी शान बहुत ज़्यादा निराली है। उसकी तमाम खूबियाँ हमेशा से हैं और हमेशा ही रहेंगी। अल्लाह ताला हमें सुनने और समझने के साथ साथ नेक रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन।